तो हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Total Learning पर। आप सभी को गुड इवनिंग, जय सिया राम, राधे राधे। आप सभी बच्चों को, सभी दोस्तों को गुड इवनिंग। चलिए, पिछले क्लास में हमने क्या पढ़ा था? पिछले क्लास में हमने लगभग लगता है कि ऑब्जेक्टिव कर रहे थे पिछले क्लास में। नहीं नहीं, पड़ोसी देश पढ़ लिया था हमने। पिछले क्लास में क्या पढ़ा था? इंडिया की नेबर कंट्रीज के बारे में। आज हम लोग जो टॉपिक पढ़ेंगे जियोग्राफी में, वो पढ़ेंगे अर्थक्वेक। अर्थक्वेक यानी कि भूकंप। भूकंप कहाँ से आता है, उत्पन्न होता है? आप सभी को पता होगा भूकंप कहाँ से उत्पन्न होता है। सभी ने पढ़ा है भूकंप जो है, भूकंप जो है वो कहाँ से निकलता है? मेंटल से। मेंटल से उत्पन्न होता है भूकंपीय तरंगे, और वही तरंगे जाकर कहाँ टकराती है? भूपर्पटी पर, जिसके कारण क्या उत्पन्न होता है? भूकंप। चलिए, तो आज हमारा जो टॉपिक है वो क्या है दोस्तों? भूकंप है। तो सभी लोग तैयार रहें, स्टार्ट करेंगे हम लोग भूकंप पढ़ना। सभी बच्चे तैयार हैं? आप लोग बताइए, सभी बच्चे रेडी हैं? तो रेडी हैं तो चलिए शुरू करते हैं। आज जो हमारा टॉपिक है ज्योग्राफी में वो है अर्थक्वेक। चलिए सबसे पहले बात करते हैं भूकंप है क्या। भूकंप को इंग्लिश में बोलते हैं हम लोग अर्थक्वेक यानी भूकंप। यानी देखते हैं भूकंप क्या है, यानी भूपर्पटी। पर्पटी का मतलब क्या? क्रस्ट। क्रस्ट ऊपर वाले को कहते हैं। तो भूपर्पटी में अचानक दोलन या कंपन, दोलन का मतलब हिलना डोलना या कंपन होने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? भूकंप कहते हैं। यानी अगर क्रस्ट अगर अचानक से ऐसे हिलने लगे या डोलने लगे किसी स्थिति के कारण भूपर्पटी, तो उसी को हम लोग भूकंप कहते हैं। और ये भूकंप तरंगे कहाँ से उत्पन्न होती है? तो उत्पन्न कहाँ से होती है? तो मेंटल से होती है। ये भूकंपीय तरंगे कहाँ से उत्पन्न होती है दोस्तों? मेंटल, सॉरी मेटल से। हमने तीन लेयर पढ़ाया था आपको, क्रस्ट, मेंटल, कोर। तो मेंटल से ही क्या होता है आपका, क्या होता है? भूकंपीय तरंगे उत्पन्न होती है। चलिए एक फिगर से समझते हैं। मान के चलिए ये भूकंपीय तरंग, यहां से भूकंपीय तरंग उतरी और ये आपकी सतह है, ये आपकी क्या है? क्रस्ट है। यहां से उत्पन्न हुआ और जाकर टकराया, यहां से भूकंप उत्पन्न हुआ और ये जाकर कहां टकराया? क्रस्ट पे टकराया। तो जहां पर टकराया इसको हम लोग बोलते हैं ईपी सेंटर। क्या बोलते हैं? EP centre.
और जहां से ये उत्पन्न हुआ इसको बोलते हैं हम लोग फोकस। याद रखिएगा, जहां से उत्पन्न हुआ उसको फोकस, और जहां पर क्रस्ट में यानी भूपर्पटी में पहली बार जहां टकराया वो कहलाएगा ईपी सेंटर। कहां कहलाएगा? ईपी सेंटर। और इसी के आसपास ये धीरे धीरे फैल जाएगा और ये थोड़ा मोड़ा डोलन करने लगेगा, जिसे हम लोग क्या कहेंगे, क्या कहेंगे? भूकंप कहेंगे। तो चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो उत्पन्न होगा तो उसे हम लोग क्या कहेंगे? फोकस। और जहां पर क्रस्ट में पहली बार टकराया उसे हम लोग क्या कहते हैं? ईपी सेंटर। चलिए, तो ईपी सेंटर क्या कहते हैं? फोकस किसे कहते हैं? फोकस, फोकस उसे कहते हैं जहां से भूकंपीय तरंगे उत्पन्न हो, यानी जहां से भूकंपीय, जहां से भूकंपीय तरंगे क्या हो, उत्पन्न हो, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? फोकस कहते हैं। ये तो हो गया फोकस। और जहां पर पहली बार टकराएगा उसे हम लोग क्या कहते हैं? ईपी सेंटर। तो ईपी सेंटर देखते हैं। और जहां पर पहली बार टकराएगा ना, वहीं पर भूकंप सबसे ज्यादा आता है। वहीं पे भूकंप क्या होता है? सबसे ज्यादा आता है। जहां भूकंपीय तरंगे, भूकंपीय तरंगे भूपर्पटी पर पहली बार टकराए। चलिए, यानी जहां पर पहली बार अर्थ क्रस्ट को टच करेगा वही कहलाएगा ईपी सेंटर, और जहां से निकलेगा उसे हम लोग कहेंगे फोकस। चलिए यहां तक आप लोग देख लें एक बार, सभी बच्चे इसको देख लें एक बार अच्छे से। चलिए आप सभी ने इसको नोट कर लिया या देख लिया। चलिए और कुछ देख लेते हैं। देखो हिंदी में इसको फोकस को हम लोग मूल कहते हैं और ईपी सेंटर को कहते हैं अधिकेंद्र। हिंदी में भी देख लेंगे, इसको क्या कहते हैं? अधिकेंद्र।
यानी सभी लोग देखिएगा, फोकस को मूल और एपिसेंटर को अधिकेंद्र, यानी जहां से भूकंपीय तरंगे निकली वो फोकस, और जहां क्रस्ट में पहली बार टकराई वो क्या कहलाएगा, एपिसेंटर कहलाता है। अब देखिए जहां से ये निकलती है ना, फोकस से जैसे ये ऊपर भूकंपीय तरंगे निकलती है तो क्या होता है, इसमें तीन प्रकार की तरंगे निकलती है। कैसी तरंगे निकलती है? तीन प्रकार की, एक तरंग, दो तरंग, तीन तरंग, यानी पी एस एल, तीन तरह की तरंगे निकलती है। कौन कौन तरंगे निकलती है? तीन तरह की। याद रखिएगा, जब भूकंप जब भी उत्पन्न होगा तो उसमें एक नहीं तीन तरंगे उत्पन्न होगी। एक होगा पी वेव, दूसरा होगा एस वेव, तीसरा होगा L wave. P wave, S wave, L wave, तीन तरह की तरंगे निकलती है। एक तरंगे है जो कहलाती है पी वेव, पी तरंग, एस तरंग, एल तरंग। वेव को तरंग बोलते हैं, पी तरंग, एस तरंग, एल तरंग। चलिए आप सभी लोग इसको एक बार देख ले अच्छे से, इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। सभी लोग इसको एक बार अच्छे से देख ले, किसी को अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमें बता सकते हैं। चलिए हो गया, अब हम लोग आगे बढ़े। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, हम लोग देखते हैं। अब हम लोग बात करेंगे पी वेव, एस वेव और एल वेव की। सबसे पहले आते हैं भूकंपीय तरंगे। भूकंपीय तरंगे जो हैं तीन प्रकार की होती है। कितने प्रकार की होती है? तीन प्रकार। अब वो तीन प्रकार क्या है? पहला आपको पता होगा पी वेव, पी तरंग, जिसको हम लोग प्राइमरी वेव भी कहते हैं, प्राइमरी भी कहते हैं इसको, प्राइमरी, प्राइमरी बोलो या फिर प्राथमिक बोलो, प्राथमिक तरंगे या फिर प्राइमरी, प्राइमरी वेव हिंदी में बोलेंगे तो प्राथमिक तरंग, जैसा आप बोलना चाहें उसे बोल सकते हैं, पी वेव बोलिए या फिर प्राथमिक तरंग, इसको बोलते हैं पी वेव। देखिए जब भूकंप उत्पन्न होता है, यहां से फोकस से निकला और ये क्रस्ट पे टकराया, तो इसमें तीन प्रकार की तरंगें निकलेगी, पी एस एल। चलिए अब आते हैं, सबसे पहले बात करते हैं हम लोग पी तरंग की। देखिए पी तरंग जो है इसकी गति सबसे तेज होती है। ये क्या होता है ना, इसकी गति इतनी है, देखिए तो तुरंत आएगा तुरंत पार, यानी सबसे अधिक गति किसकी होती है? पी वेव की। सबसे अधिक गति किसकी होती है? पी वेव की, सिक्स मीटर पर सेकेंड। क्या छह मीटर पर सेकेंड से क्या होता है, ये जो है फ्लो करती है। कौन? P wave. चलिए मीटर नहीं, six kilometre, six kilometre per second की स्पीड से ये क्या करती है, तरंगे कहां पर पहुंचती है? भूपर्पटी पर। ये सबसे अधिक गति से चलती है, इसकी गति क्या होती है? सबसे अधिक। और भूपर्पटी पर ये क्या करती है, अब सबसे कोई तेज चल रहा है तो पहुंचेगा भी क्या वो, जल्दी ही। तो सबसे पहले भूपर्पटी पर कौन पहुंचती है? सबसे पहले भूपर्पटी पर पहुंचती है। ये क्या होती है, सबसे पहले कहां पहुंचती है? भूपर्पटी पर पहुंचती है। देखिए ये जो तरंग है ना, इसकी स्पीड जो होती है बहुत ही तेज होती है, सिक्स किलोमीटर पर सेकेंड के हिसाब से ये फ्लो करती है और यह भूपर्पटी पर सबसे पहले पहुंच जाती है क्योंकि तेज चलती है। और यह जो तरंग है, यह तरंग जो है अनुदैर्ध्य है। कैसी तरंग है ये? अनुदैर्ध्य। अनुदैर्ध्य कहने का मतलब ये तीनों जगह फ्लो करेगा, यानी ये पानी में भी चल सकता है, सॉलिड में भी चल सकता है, लिक्विड में भी चल सकता है। अनुदैर्ध्य कहने का मतलब ये सॉलिड में भी फ्लो करेगा, लिक्विड में भी फ्लो चलेगा और गैस में भी, यानी तीनों में, यानी ये तीनों में फ्लो करेगा। कौन? P wave. P wave जो है आपका सॉलिड, लिक्विड, गैस सभी में।
चलिए यहां तक सभी ने देखा। देखिए ये जो वेव है ना, एक तो आती है तेजी से, आती कैसे? तेजी से आती है, तेजी से आती है और तुरंत आती है, तुरंत सो इस तरह निकल जाती है। अगर कोई चीज आए और तुरंत निकल जाए तो झटका लगेगा थोड़ा सा ही ना, ज्यादा तो फील नहीं होगा। कोई चीज अगर आपको हल्का सा तुरंत आया तुरंत ऐसे निकल जाए तो आपको उतना पता नहीं चलेगा, स्पीड में आया और स्पीड में ही चला जाए तो पता नहीं चलेगा। तो उसी कारण जब ये इतनी स्पीड से ये वेव आती है तो इससे क्षति क्या होती है? कम होती है। क्षति कहने का मतलब इससे नुकसान जो है कम होता है, क्षति कम होती है। किस तरंगे से? तो पी वेव से। यानी पी वेव वैसी वेव है जो नुकसान कम पहुंचाती है। पी वेव को हम लोग प्राथमिक तरंग या फिर प्राइमरी वेव भी कहते हैं। देखो सबसे अधिक गति किसकी होती है? इसी तरंग की होती है, और सबसे अधिक गति होने के कारण भूपर्पटी पर भी ये क्या पहुंचती है? सबसे पहले पहुंचती है। और ये जो तरंग होती है वो अनुदैर्ध्य होती है। अनुदैर्ध्य कहने का मतलब ये तीनों में फ्लो करेगा, सॉलिड, लिक्विड, गैस, तीनों में चलेगा। अब बात करते हैं, और ये जब स-, अब कोई भी चीज अगर तेजी से आए तुरंत निकल जाए, कोई चीज अगर तेजी से निकल जाए तो क्षति कम होगी, नुकसान कम पहुंचेगा। तो उसी कारण इस वेव से हमारा नुकसान क्या होता है? बहुत ही कम होता है। ये है आपका पी वेव। अब हम लोग बढ़ेंगे एस वेव की ओर। चलिए आप लोग इसको एक बार देख ले बढ़िया से।
देखिए इससे जो नुकसान है बच्चा, अब हम लोग बात करते हैं सेकेंडरी वेव। देखो सेकेंडरी वेव क्या है, पी वेव के बाद पहुंचती है। ये वेव कब आती है, जब एस पहुंच जाएगा ना, सॉरी एस सॉरी क्या बोल रहे थे, एस वेव हम लोग कर रहे थे ना, सेकेंडरी वेव यानी द्वितीय तरंग। देखिए जो द्वितीय तरंग है ये क्या है ना, जब आपका पी वेव क्या होता है, पी वेव जब है पास पहुंचती है, जब पी वेव निकल गई तो पी वेव के बाद आती है एस वेव। तो ये क्या होता है, एस जो है वो किसके बाद पहुंचती है, पी वेव के बाद। वही मैंने लिखा है, ये क्या होती है, पी वेव के बाद पहुंचती है। अगर ये लेट पहुंचती है तो इसकी स्पीड पी से कम होगी, तो इसकी स्पीड जो होती है वो तीन किलोमीटर पर सेकंड, लेकिन है तो इसकी भी स्पीड, तो ये भी क्या होगी, आराम से निकल जाएगी, आराम से निकल जाएगी, इसीलिए इससे भी नुकसान कम होता है, लेकिन पी की तुलना में अधिक होता है, यानी इसका नुकसान जो है एस वेव पी से थोड़ा अधिक नुकसान करती है, यानी कि पी की तुलना में क्या होता है, अधिक नुकसान होता है। पी की तुलना में क्या होता है, अधिक नुकसान होता है, यानी पी से थोड़ा सा ज्यादा नुकसान होता है इसमें। चलिए अब ये जो तरंग है ये तरंग अनुदैर्ध्य नहीं, ये है अनुप्रस्थ। अनुप्रस्थ कहने का मतलब ये जो वेव है मात्र दो ही जगह फॉलो करती है, फ्लो करती है, एक सॉलिड में और एक लिक्विड, गैस लिख रहे हैं, गैस में। ये लिक्विड में फ्लो नहीं करती है, याद रखिएगा। पी वेव जो है सॉलिड में भी चल जाएगी, गैस में भी, लिक्विड में भी, लेकिन एस वेव सिर्फ सॉलिड और गैस, लिक्विड में नहीं जाएगी। ये ये लिक्विड में फ्लो नहीं करती है, याद रखिएगा पी वेव जो है लिक्विड में फ्लो नहीं करता है। सॉरी पी बोल दिए क्या, एस वेव जो है वो लिक्विड में फ्लो नहीं करता है। पी तीनों में फ्लो करेगा, एस लिक्विड को छोड़कर सभी में फ्लो करता है। चलिए ये हो गया आपका एस वेव। अगला जो हमारा होगा वो होगा एल वेव। चलिए अब एल वेव को देखेंगे, पहले उससे पहले आप लोग इसको देख ले अच्छे से। चलिए हो गया आपका, आगे बढ़े। चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा है एल वेव। अगला हमारा क्या है, तीसरा एल वेव, एल तरंग, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एल तरंग। चलिए अब एल तरंग की बात करते हैं। देखिए ये जो वेव है ना, ये बहुत ही धीमे चलती है। क्या होती है, सबसे धीमी गति। सबसे धीमी गति किसकी है, सबसे धीमी गति। और सबसे लेट कौन पहुंचता है, पी एस एल। यह पी एस एल के बाद पहुंचती है। यह पी वेव और एस वेव के बाद पहुंचती है, क्योंकि क्या होता है, इसकी स्पीड क्या होती है, स्लो होगी, तभी ना ये पी और एस के बाद पहुंचती है। तो इसकी स्पीड जो है वो होती है आपकी डेढ़ किलोमीटर पर सेकेंड, यानी 1.5 किलोमीटर पर सेकेंड इसकी स्पीड होती है। 1.5 किलोमीटर क्या होता है, इसका चाल होता है, जिस चाल से ये तरंग जो है जाती है। देखो ये तरंग जो है ना इतनी स्लो पहुंचती है, जिसके कारण मान के चलिए कोई चीज अगर तेजी से आएगा तो उससे नुकसान तो कम पहुंचेगा, लेकिन कोई चीज अगर धीरे धीरे आपको हिलाता रहे वो क्या होगा, हल्का सा आएगा हल्का हिलाएगा निकल जाएगा, हल्का सा आएगा हल्का हिलाएगा निकल जाएगा। लेकिन एल वेव जो है ना आती है वो धीमा धीमा और आराम से आपको हिलाते रहेगी। पृथ्वी को क्या करती है, भूपर्पटी को हिलाते रहेगी, आराम से ही हिलाएगी, लेकिन हिलाते रहेगी ना लगातार, तो हिलाते हिलाते रहेगी तो क्या होगा, भूकंप की स्थिति भी ज्यादा उत्पन्न होगी, तो क्षति भी क्या होगी, इससे अधिक होगी, यानी नुकसान भी इससे क्या होता है, अधिक होता है, यानी क्षति क्या होती है, यानी सबसे अधिक क्षति, यानी सबसे अधिक नुकसान कौन पहुंचाता है? एल वेव। और सबसे लेट भी कौन पहुंचता है? एल। सबसे अधिक कौन पहुंच, जल्दी कौन पहुंचता है? पी। नुकसान वो सबसे कम पहुंचाता है। जो जल्दी पहुंचा वो नुकसान कम, जो लेट से पहुंचा वो नुकसान हमें क्या पहुंचाएगा? अधिक पहुंचाएगा। और ये क्या हो जाती है, ये तरंगे जो है ना सीधा नहीं जाती, जैसे पी वेव एस वेव सीधा आती है सीधा निकल जाती है, लेकिन ये जो है ना फैल जाती है। क्या होती है ये वेव? फैल जाती है, जिसके कारण भूकंपीय तरंगे एल जो है सबसे ज्यादा रुकती है, जिसके कारण हमें भूकंप देखने को ज्यादातर मिलता है। तो पी वेव क्या पहुंचाती है? सबसे अधिक नुकसान और सबसे लेट पहुंचती है, और ये तीनों में फ्लो करती है, सॉलिड में भी, लिक्विड में भी और गैस में भी। ये तीनों जगह चलती है, सॉलिड में भी चलती है, लिक्विड में भी चलती है और गैस में भी चलती है। सॉलिड, लिक्विड, गैस, ये तीनों जगह ये क्या करती है? फ्लो करती है आराम से, इसको कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अब आप लोग इसको एक बार देख लें बढ़िया से, फिर हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे। चलिए सभी लोगों ने, आप लोगों ने इसको देख लिया, चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए आप लोगों ने देखा होगा घरों में अगर भूकंप भूकंप आएगा तो न्यूज़ चैनल में देखते होंगे वो एक ग्राफ बना के दिखाता है कि देखिए इस ग्राफ से आपका क्या आ रहा है, भूकंप आ रहा है। तो भूकंप को दिखाने के लिए एक ग्राफ का यूज किया जाता है, उस ग्राफ को हम लोग कहते हैं सिस्मोग्राफ। उस ग्राफ को क्या कहा जाता है दोस्तों? सिस्मोग्राफ। यानी भूकंप को दिखाने के लिए, किसको दिखाने के लिए? भूकंप को। भूकंप को दिखाने के लिए जिस ग्राफ का उपयोग करते हैं उसे सिस्मोग्राफ कहते हैं। उसे क्या कहते हैं दोस्तों? सिस्मोग्राफ। सिस्मोग्राफ पर इसे दिखाया जाता है। अब कैसे दिखाया जाता है और वह कौन सा स्केल होता है और ये किस स्केल पे दिखाया जाता है, तो इस स्केल का नाम है बाबू आपका रिएक्टर स्केल, रिक्टर स्केल। कौन सा स्केल? रिक्टर स्केल पर इसको दिखाया जाता है, जहां पर इसकी संख्या जो है ना जीरो से नौ होती है। कहां से कहां तक होती है? जीरो से नौ। अब हम ग्राफ बनाकर भी देखेंगे कैसे दिखाता है, आप लोग भी देखेंगे ग्राफ बनाकर। चलिए ग्राफ बनाकर देखते हैं कैसे दिखता है। इसको अच्छे से लिख देते हैं।
देखिए ये है आपका, ऐसे दिखाएगा, ये आपका दिखाएगा, ये है आपका क्या बाबू, स्केल और ग्राफ इस पे बनेगा। स्केल की संख्या कितनी होती है, जीरो से नौ। आते बात करते हैं, एक जीरो, यहां से स्टार्ट होगा, जीरो हो जाएगा, जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ये नौ हो गया। अब ग्राफ बनेगा ऐसे, यानी ये ग्राफ है, सोचो ऐसा ग्राफ बनेगा और ये ग्राफ कहलाएगा आपका, यही ग्राफ जो है आपको भूकंप को दर्शाता है। आपने न्यूज चैनल्स में देखा होगा। तो किस ग्राफ पर दिखाया जाता है, सीस्मोग्राफ पर। कौन से स्केल का प्रयोग करके, रिक्टर स्केल का उपयोग करके। देखो अभी वर्तमान में इसका उपयोग करते हैं, पहले हम लोग उस स्केल का उपयोग करते थे ग्राफ को दिखाने, भूकंप को दिखाने के लिए। पहले, पहले मार्केली स्केल का उपयोग होता था। किसका, पहले किसका उपयोग होता था, मार्केली स्केल। पहले कौन से स्केल का उपयोग करते थे, मार्केली स्केल, जिसकी संख्या एक से बारह तक थी। लेकिन अब इसका उपयोग नहीं किया जाता है, अब उपयोग किया जाता है रिक्टर स्केल का। तो अभी ग्राफ ना, भूकंप को नापने के लिए कौन से स्केल का यूज करते हैं, रिक्टर स्केल, जिसकी संख्या जीरो से नौ तक होती है। और पहले मार्केली स्केल जो एक से बारह तक होती थी। देखो हर एक भूकंप का जो स्केल है, यानी हर एक अंक, हर एक अंक एक दू, एक दूसरे से दस गुना अधिक खतरनाक है। यानी हर एक अंक एक दूसरे से कितना खतरनाक है, दस गुना। सोचो हर एक अंक एक दूसरे से, यानी एक से दो जाएंगे तो वो एक से दो कितना गुना खतरनाक है, दस गुना। दो से तीन, दस गुना दस, सो, सोचो कितना खतरनाक होगा। दो से भी तीन जाएंगे तो दस गुना, तीन से भी चार जाएंगे तो दस गुना, यानी हर का दस गुना बढ़ता जाएगा। सोच लो कितना खतरनाक वो वेव होगा। यानी हर एक वेव एक अपने आ, स्केल से दस गुना अधिक खतरनाक है। अगर आप सात से अधिक जाते हैं, सात से अधिक आपका भूकंप है तो वह आपके लिए विनाशकारी भूकंप है। सात से अधिक जो है भूकंप वो खतरनाक की श्रेणी में माना जाता है। सात से नीचे वाले खतरनाक नहीं होते, सात से लेकर ऊपर वाले तक के जितने भी अंक हैं वो सब आपको भूकंप का झटका बहुत ही बढ़िया महसूस कराते हैं। फिर उसमें बच सके तो बढ़िया है। चलिए आप लोग इसको देख लीजिए एक बार, फिर हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। इसको लिख भी लेंगे बढ़िया से।
चलिए सभी लोगों ने पढ़ लिया, सभी लोगों ने देख लिया, इसको आगे बढ़ा जाए। मैं एक पॉइंट लिख देता हूं, आप लोग भूलेंगे ना, कि हर एक अंक एक दूसरे से दस गुना अधिक खतरनाक होता है, दस गुना अधिक खतरनाक होता है। दूसरा पॉइंट हमने क्या पढ़ा था कि सात से अधिक वाले भूकंप क्या होते हैं, खतरनाक होते हैं, हमने पढ़ा था ना जी। यानी सात तीव्रता से अधिक का भूकंप क्या होता है, भूकंप खतरनाक होता है। सात तीव्रता से अधिक का भूकंप क्या होता है दोस्तों, खतरनाक। सात से संख्या आपने आपको ग्राफ दिखाया गया है, ये ग्राफ है, सिस्मोग्राफ पर इसको दर्शाया जाता है। तो जिस ग्राफ पे दर्शाया जाता है उसको सिस्मोग्राफ, और जिस स्केल पे दर्शाते हैं उसको रिक्टर स्केल कहते हैं। पहले कौन से स्केल पर दर्शाते थे, मार्केली स्केल पर, जिसकी संख्या एक से बारह थी, अब इस पर नहीं दर्शाया जाता है। चलिए आप सभी लोगों ने देख लिया। अब बताओ भूकंप की पढ़ाई क्या कहलाती है। जैसे हमने पढ़ा होगा सेल का अध्ययन हर एक चीज का होता है, उसी तरह भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है, भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है, आप सभी लोग बताएं। भूकंप का अध्ययन जिस जिसको पता होगा वो बता सकते हैं। बच्चों भूकंप का अध्ययन क्या कहलाता है दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है तो आप सभी लोग बता सकते हैं इसको। सेस्मोलॉजी क्या कहलाता है इसका, भूकंपीय का अध्ययन सेस्मोलॉजी। सेस्मोलॉजी इसका अध्ययन कहलाता है, यानी भूकंप का अध्ययन आपका कहलाएगा सेस्मोलॉजी। भूकंप का अध्ययन सेस्मोलॉजी। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। चलिए बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक बार इसको आप लोग देख लें, फिर हम लोग आएंगे जोन के बारे में।
चलिए आगे बात करते हैं। देखिए अब ये जो भूकंप है ना, इसमें भूकंप कहीं अधिक आता है कहीं कम आता है, तो उस प्रकार इसमें क्षेत्र को बांटा गया है। तो पूरे भूकंपीय क्षेत्र को पांच भागों में बांटा गया। याद रखिएगा, हम सिर्फ भारत की बात कर रहे हैं। भारत में पांच भूकंपीय क्षेत्र है। कितने भूकंपीय क्षेत्र हैं? यानी कि जहां ज्यादा आता है कहां कम आता है, उसके आधार पर इसे पांच भागों में बांटा गया है। भारत में पांच भूकंपीय क्षेत्र है। कितने भूकंपीय क्षेत्र है? भारत में पांच भूकंपीय क्षेत्र है जिन्हें सिस्मिक जोन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Seismic zone. इसे हम लोग सिस्मिक जोन कहते हैं। याद रखिएगा, इन भूकंपीय क्षेत्रों को क्या कहा जाता है? Seismic zone. चलिए, ये कितने प्रकार के होते हैं? ये पांच प्रकार के होते हैं। इन पांचों के बारे में हम लोग देखेंगे। ये वेव कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं। देखिए, पहला जोन जो होता है यह खतरनाक नहीं होता है। क्या होता है? खतरनाक नहीं होता। यहां पर खतरा बहुत कम होता है। यहां पर क्या होता है? खतरा क्या होता है? न के बराबर होता है। यहां पर खतरा न के बराबर होता है। इसीलिए जब पहले वाले क्षेत्र में जब खतरा होता ही नहीं है तो इसको भूकंप क्षेत्र में रखा क्यों जाए? इसीलिए इसको इस स्केल क्षेत्र से क्या कर दिया गया है? हटा दिया गया है। इसको सिस्मिक जोन से क्या कर दिया गया है? बाहर निकाल दिया गया है। अब हमारे पास कितने बचे हैं? चार। तो आइए इन चारों के बारे में बात करते हैं। देखिए, दूसरे को कैसे पहचाने? देखो, कभी कभी देखे होगे जब भूकंप आता है तो टीवी उवी पर पता चलता है, अरे भूकंप आया था, घर पे थे लेकिन नहीं पता चला, लेकिन टीवी पे पता चला कि अगर हम, जैसे कि आज हम यहाँ रह रहे हैं, यहाँ पे भूकंप आया, मुझे पता नहीं चला, लेकिन टीवी पे देखे तो पता चला, अरे टीवी पे अरे भूकंप आया था लेकिन पता तो नहीं चला, किसी को नहीं पता चला, लेकिन टीवी पे दिखाता है, वो स्केल द्वारा मापा जाता है। अब हम लोग कोई कोई भूकंप इतना कमजोर होता है जिससे हमें पता नहीं चलेगा, वो जैसे टीवी पर देखेंगे तो पता चलेगा। यानी टीवी पर क्या चल जाता है पता, यानी सीधा सीधा याद रखेंगे, वैसा भूकंप जो बहुत ही स्लो होता है, आता तो है लेकिन हमें पता नहीं चलता, लेकिन टीवी पे न्यूज उस पे दिखा देता है कि हम लोग क्या चल गया, पता चल गया। चलिए अब बात करते हैं तीसरे तरंग की। ये जब आता है ना तो ये क्या करता है ना, आपको थोड़ा मोड़ा हिला डुला देगा, आपको लगेगा कि अरे बैठल बैठल थोड़ा मोड़ा लचक रहे हैं, थोड़ा मोड़ा क्या हो रहे हैं, लचक रहे हैं। तो ये क्या करता है, थोड़ा मोड़ा हिला देता है, थोड़ा हिला डुला देता है। क्या करता है ये वेव, ये जो जोन है आपको थोड़ा हिला डुला देता है।
ये जो आपको सिस्मिक जोन है क्या होता है? हिला डुला देता है। अब आते हैं चौथे क्षेत्र की बात। ये क्या होता है बाबू? ये जो है खतरनाक होता है। क्या होता है? ये खतरनाक होता है और ये सबसे अधिक खतरनाक होता है। पांचवा जोन जो है ना सबसे अधिक, यानी भारत का वैसा क्षेत्र जहां पर बहुत ही खतरनाक भूकंप आता है, वो कौन सा जोन कहलाता है? पांचवा। और सबसे कम पहला, और पहले को हटा दिया गया, अब है चार ही। सबसे अधिक कौन है? सबसे खतरनाक पांचवा जोन। और पांचवें जोन में ही आता है हिमाचल, पहाड़ी इलाके, हिमाचल प्रदेश, गुजरात का भुज, जहां पर भारत का सबसे भयंकर भूकंप आया था। सबको पता है ना, भारत का सबसे भयंकर भूकंप कहाँ आया है? भुज में ही आया है। चलिए, तो सबसे खतरनाक जैसे उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, गुजरात, जम्मू एंड कश्मीर, ये सब किसमें आएंगे? पांचवें वाले भूकंप क्षेत्र में आएंगे। सोचो कितना भयंकर भयंकर भूकंप आता है। चलिए, यहां पर जो है हमारा पूरी तरह से भूकंप जो है फिनिश हो जाता है। भूकंप हमारा यहां तरह से पूरी तरह क्या हो गया? फिनिश हो गया। चलिए, हमने अर्थक्वेक को पूरी तरह से पढ़ लिया। अब हम लोग मिलेंगे आपसे अगले क्लास में, जो आपका टॉपिक होगा उसको पढ़ाया जाएगा। आप लोग इसी तरह सभी चैप्टर्स जितने पढ़ाए गए चुके हैं आप लोग इसको रिवाइज कराते रहिए। धीरे धीरे आपकी ऑब्जेक्टिव्स भी चलेंगी, ऑब्जेक्टिव्स कुछ कुछ हो रही है, कुछ कुछ फिर होगी। तो चलिए फिर मिलते हैं अगले क्लास में। आप सभी को शुक्रिया, धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। और आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक करके और कमेंट करके बताइए कि कैसा लगा आपको क्लास, और साथ ही साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करते चलिए। और आप सभी लोग हमारे साथ paramedical की NEW Batch में जुड़िए, हमारे Total Learning App पर जाइए और वहां से NEW Batch को परचेज करिए जिन बच्चों को paramedical 2024 की तैयारी करनी है। सभी बच्चे आएँ और मस्त तैयारी करें। चलिए फिर मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी को शुक्रिया, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय सिया राम, राधे राधे।